26 और 27 फरवरी को मनाई जाएगी संत रविदास जैनती अखिर भारतिय रेगर माहा सबाने शुरू की तैयारियां रेगरान विश्नु मंदिर में होगा जन्मोस्नाव कायो जन् नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर सुरेश जैसिंगानी कंसल्डेंट फिजीशन शुभोम होस्पिटल वेशानलगर से बात कर रहा हूं दोस्तों 96 में जेलन मेडिकल कॉलेज से अम्डी करने के बाद में अपने इसनस्तान प्राव्म किया था तब से विगत 25 सालों से अम अगर आप इन किसी भी विमारियों से ग्रसित हैं तो आप हमसे परामश ले सकते हैं धन्यवाद अखिल भारती रेगर महासबा अजमेर शाका और अखिल राजिस्तान रेगरान विकास अमिती के तत्वादान में 26 और 27 फरवरी को संत रविदास जैन्ती मौसव मनाय जाएगा मौसव को लेकर आज समाज के वरिष नागरिकों की एक बैठक का आयोजन किया गया बैठक की जानकारी देते हुए अखिल भारती रेगर महासबा अजमेर शाका अध्यक्ष अरविन धुल खिडिया ने बताया कि संत रविदास जन मोसव के अस्वर पर समाज के नव निर्वाचित पार्षद और अन्य जन प्रतनिदियों का समान किया जाएगा साथी समाज में सरानिय कारे करने वाले लोगों के साथ वरिष्ट नागरिकों को भी समानित किया जाएगा संत रविदास जन मोसव पर शुकरवार शाम 6 बजे रेगरान विश्णु मंदिर के पास बजन संद्या का आउज़र होगा साथी संत रविदास की जीवनी पर परिचर्चक भी आईज़ित की जाएगी कारकर में मुक्यतिती के तौर पर पूर विदायक डक्टर राजकुमार जैपाल केलाज जालिवाल देश राजमेरा और द्रोबदी कोली को आमंतरित किया गया है अजमेर में बेकरी के बादशाह रियल बेकर्स जहां आपको मिलेंगे बेस्ट क्वालिटी इगलिस केक्स, पेस्ट्रीज और सभी तरहा के कन्फेक्शनरी आईटम्स यू ट्राइड दरेस्ट, नाव ट्राइड दर बेस्ट, वियल बेकर्स, नियर कलेक्टर्स रिजिदेन्स बैंक कॉलोनी चौराहा पुलिस लाइन अजमेर और नियर कनक श्री गार्डन जवाहर नगर अजमेर 26 और 27 अजमेर को संतर रविजदाज जन मौसव का कारिकम किया जा रहा है अखिल भारते रेगर मासबा जवाज़ा का जमेर अखिल राइस्तान रेगर नुकास समयती दोबारा छंडर रविजदाज जन मौसव पर हमारे समाज के जो नर्भाचित नगरन नियम के पार्षित और अन्य चेदरों सर्पंच वगेर जो जीत किया है आज कल उनका संत्र अविजदाजी जनमों से कारिकम के इंतर उनका सम्मान किया जाएगा और साथ ही समाज में जो सरानिय कारे करे हैं समाज के उन विशेष विक्तियों का भी सम्मान है और सीनेर सिटीजनों का भी सम्मान किया जाएगा उसात में कल शाम को संत रवीजाज जी के जीवन पर कल बजन गीतों के माध्यम से भी उनके जीवन के परकाश डाला जाएगा और हमारे आने वाले पीडियों के बता जाएगा कि संत श्री रवीजाज जी महाराज ने हमारे समाज में क्या क्या नए उत्थान किये किस तरह से समाज की रक्षा किया और उनको आगे बढ़ाने में उन्होंने अपना जीवन समर्पत करिया तो कल उसकी जन्तिक माउसों की तैयारी चल रही है इस तैयारी में विविन तरह की कमेटिया बनाएं ली गई है सब को अलग-अलग जिम्मेदार दे दी गई है अदध्यक शिरी देशराजी महरा और मापोर की परत्याशी शिरी दुरुपती कोली को कल विशेश गेस्ट के रुप्योंने अम्रथति किया है अनके आतों से अमारे नेर्वाचित पार्शद और समा सियों को सम्मानित किया गmost सब्सक्राइब करेंगे और 27 परवरी को अमारे इस चेतर में आंगनवाडियां हैं उनके बच्चों के साथ में बेटकर उनकी दिने चरिया करके उनकी बीच में इस दरुईदाज जनती का मनाई जाएगी दल्लाल बारोलिया पूर पार्शत कल रविदाज जनती है और ऐसे प्रोग्राम भाई अर्विंद हमेशा करवाते रहें ताकि हमारे समाज में हमारे महान जो क्रोना ट्रेना स्रुछ थे जिनके हम अनुयाई हैं उनकी जियुनी पीछे वाली पीडियों को ग्यात हो और जो उनकी शिक्षाएं थी उन पे हम मनन करें उन पे चलें तो समाज का उत्थान होगा और ये हमेशा अर्विन भाई प्रोग्राम करवाते रहते हैं और समाज को अवगत कराते हैं उसके लिए हम उनको धन्यवाद देते हैं कि इस परकार की प्रोग्राम होने चाहिए मोहन वाच एंड मोबाई अज में शहर में चार कतिष्ठान आपकी अपनी मोबाई की दुकान जहां आपको मिलेंगे हर ब्रैंड के लेटेस्ट मोबाई और असेसरीज वो भी सचसे कम और किफायती दरूपर मोहन वाच एंड मोबाई कजरी रोड नसीराबाद रोड वैशारी नगर और स्टेशन रोड अजमेर झाल